11th physics प्रश्न बैंक के यूनिट चार का संपूर्ण हल, और ये जो यूनिट चार है ये अध्याय छः है, कार्य ऊर्जा और शक्ति। तो आज हम देखेंगे कि कार्य ऊर्जा और शक्ति का जो चैप्टर है, जो प्रश्न बैंक में जो प्रश्न दिए हैं उनका संपूर्ण हल। ये एग्जाम में सात नंबर में पूछा जाने वाला है। किसी वस्तु पर किया गया कार्य उसकी गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है, और हम जानते हैं कि घर्षण द्वारा किया गया कार्य ऋणात्मक होता है। बंद पथ में संरक्षी बल द्वारा किया गया कार्य शून्य होता है, और अप्रत्यास्थ संघट्ट में गतिज ऊर्जा असंरक्षित रहती है। ध्यान रखना, अप्रत्यास्थ संघट्ट में संवेग संरक्षित रहता है और गतिज ऊर्जा असंरक्षित रहती है। यह अप्रत्यास्थ संघट्ट की बात हुई। कार्य का एसआई मात्रक जूल है और कार्य करने की दर को हम शक्ति कहते हैं, और शक्ति का एसआई मात्रक क्या है? वाट है। कोई मशीन अगर 10 सेकंड में 100 जूल कार्य करे तो उसकी शक्ति क्या होगी? कार्य करने की दर कार्य बटे समय, 100 जूल बटे 10 सेकंड, तो ये हो जाएगा 10 वाट। असंरक्षी बल द्वारा किया गया कार्य, असंरक्षी बल द्वारा किया गया कार्य पथ की लंबाई या उसकी प्रकृति पर डिपेंड आ, करता है। और दृढ़ स्प्रिंग का स्प्रिंग नियतांक मृदु स्प्रिंग के स्प्रिंग नियतांक से हमेशा अधिक होता है। एफ और डी का मान दिया और कार्य पूछा है तो एफ डॉट डी करेंगे, तो एफ डॉट डी जब आप करेंगे तो ये 16 यूनिट इसका उत्तर आएगा। और निम्न में कौन ऊर्जा का मात्रक नहीं है? तो जूल, अर्ग और इलेक्ट्रॉन वोल्ट तीनों ऊर्जा के मात्रक हैं, वाट नहीं है, वाट शक्ति का मात्रक है। किसी निकाय की स्थिति ऊर्जा बढ़ेगी यदि निकाय पर संरक्षी बल कार्य करेगा। और हमें अभी बात की थी कि अप्रत्यास्थ संघट्ट में क्या संरक्षित रहता है? संवेग संरक्षित रहता है। और जब कोई संरक्षी बल किसी वस्तु पर धनात्मक कार्य करता है तो उसकी स्थिति ऊर्जा घटती है। और कोई व्यक्ति किसी भी मार्ग से ए से बी तक पहुंच रहा है तो वो सभी में क्या कर रहा है? समान कार्य कर रहा है। प्रश्न उत्तर पर आ जाएं कि स्प्रिंग को खींचने में किया गया कार्य उसकी स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक। तो स्प्रिंग को दबाने या खींचने में किया गया कार्य उसकी स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। तो जब भी आप किसी स्प्रिंग को दबाएंगे या खींचेंगे, जैसे मान लीजिए देखिए ये स्प्रिंग बिना खींचे हुए और ये खींचने पर, तो खींचने पर जो भी आप कार्य करेंगे इस पर बल लगाएंगे, मतलब आप कार्य करेंगे, बल लगाने पर इसमें विस्थापन होगा तो आप कहेंगे कि कार्य हुआ है, और जो कार्य आप करेंगे वो स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाएगा। तो आपने यहाँ बल लगाया, एफ बल लगाया और ये एक्स विस्थापन हुआ, तो आप कहेंगे कि ये कार्य हुआ और यही कार्य इसमें स्थितिज ऊर्जा के रूप में आ जाएगा। तो हम अगर इसको हम ग्राफी रूप में देखें तो जो स्प्रिंग पर हमने जो बल लगाया है वो और जो स्प्रिंग में विस्थापन हुआ है वो, उनके बीच का ग्राफ हमेशा एक सरल रेखा प्राप्त होती है। तो ग्राफ से ही हम गणना करेंगे। तो देखिए बल को वाई अक्ष पे ले लीजिएगा और विस्थापन को एक्स अक्ष पे ले लीजिएगा। तो इस तरीके से ये एक सरल रेखा प्राप्त होती है। इसका मतलब जो है वो ये है कि बल और विस्थापन, मतलब जो भी आप लगाते हैं बल, वो विस्थापन के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। तो ये एक सरल रेखा इसमें प्राप्त होगी। अब मान लीजिए इस वक्र पर कोई बिंदु ए ले लेते हैं, तो वक्र पर जब आप कोई बिंदु ए लेंगे तो उसमें अब हम आ, क्या करेंगे कि इस वक्र पर हमने कोई बिंदु ए लिया है, तो जहाँ पर इस स्प्रिंग का विस्थापन सपोज कितना है, एक्स है, ठीक है। तो ये स्प्रिंग का विस्थापन एक्स हो गया, ये स्प्रिंग का विस्थापन एक्स हो गया और ये पॉइंट हमने लिया है ए, ठीक है। हमने बात अभी बता दी थी कि सरल रेखा क्यों प्राप्त हुई है, क्योंकि बल विस्थापन के क्या है, अनुक्रमानुपाती है। तो F जो है बल हो और विस्थापन अगर x हो तो F अनुक्रमानुपाती F x, तो ऐसे में F का मान जो है वो के एक्स के क्या होगा, बराबर होगा। तो बल का मान यहाँ पर बन के आता है K X, F is equal to K X, मतलब ए के संगत स्प्रिंग पर जो बल होगा वो होगा के एक्स। तो ये बल जो है ये के एक्स है, ठीक है। ये विस्थापन एक्स के संगत बल होगा के एक्स, क्यों? क्योंकि F समानुपाती होता है एक्स के, तो F is equal to हो गया के एक्स और ये F का मान है के एक्स, ठीक है। तो विस्थापन एक्स और बल के एक्स। चलिए अब आप हमको क्या करना है, हमको स्प्रिंग को खींचने में किया गया कार्य निकालना है। तो हम स्प्रिंग को x बराबर जीरो से x बराबर x तक खींचने में किए गए कार्य की गणना करेंगे। तो जब आप इसको x विस्थापित करेंगे तो किए गए कार्य की जब आपको गणना करना होगी तो ये जो किया गया कार्य होगा ये त्रिभुज ए ओ बी के क्षेत्रफल के बराबर होगा। और ये वाला जो हमारा त्रिभुज ए ओ बी है, अगर हम इसका क्षेत्रफल निकालें तो इसमें डेफिनेटली हम कहेंगे एक बटा दो आधार गुणित ऊंचाई। तो एक बटा दो आधार कितना है, ओ बी है, ऊंचाई कितना है, ए बी है, और बाद में ओ बी की जगह एक्स लिख देंगे और ए बी की जगह के एक्स लिख देंगे। तो इस त्रिभुज ए ओ बी का क्षेत्रफल हो जाएगा एक बटा दो आधार गुणित ऊंचाई, आधार ओ बी ऊंचाई ए बी, और अब वैल्यू पुट कर दीजिए एक बटा दो एक्स गुणा के एक्स हो जाएगा। अब ये यहाँ देखिए एक्स ओ बी का मान एक्स लिख दिया, ए बी का के एक्स, एक्स में के एक्स का गुणा तो ये हो जाएगा के एक्स स्क्वायर, तो ये हो जाएगा हाफ के एक्स स्क्वायर। और यही किया गया कार्य जो है स्प्रिंग में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होता है, तो हम कहेंगे स्प्रिंग की जो स्थितिज ऊर्जा है वो हो जाएगी हाफ के एक्स स्क्वायर। तो ये चार अंक का प्रश्न है जो प्रश्न बैंक में दिया है, बहुत महत्वपूर्ण भी है, हर वर्ष महत्वपूर्ण रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि शक्ति की परिभाषा, मात्रक और विमीय सूत्र। ये बहुत सरल हो सकता है अगर ये एग्जाम में आता है तो। ये बहुत ईजी प्रश्न है क्योंकि हम बहुत नाइन्थ क्लास से ही पढ़ते हैं कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं, तो शक्ति हो गया कार्य बटे समय। अब इसका मात्रक, तो इसका मात्रक वाट होता है, है ना। ऐसा ही मात्रक क्या होता है, शक्ति का वाट होता है, क्योंकि कार्य का जूल और समय का सेकंड जूल प्रति सेकंड हो जाएगा वाट। और विमीय सूत्र तो M L square T minus three, याद रखिएगा इसका विमीय सूत्र। कार्य का M L square T minus two होता है, अपान टी हो गया तो M L square T minus three, ये अदिश राशि होती है।
अब इसमें जो है P is equal to F V आपको प्रूव करना है। तो सबसे पहले क्या करना चाहिए हमें कि हमें कोई वस्तु देखिए P is equal to जब आपको एफ वी प्रूव करना है तो डेफिनेटली कोई एक ऐसी वस्तु होगी जिस पर आप एफ बल लगा रहे होंगे, है ना। तो वहीं से आप अपनी बात की शुरुआत करें और जो सूत्र लाना है शक्ति का, मैं सीधे सीधे ही शक्ति का सूत्र लेकर आऊंगा। तो देखिए हम बात कर रहे हैं सूत्र की स्थापना की, तो माना कोई वस्तु है जिस पर एफ बल लगाया, ठीक है, और एफ बल लगाने से उसमें टी समय में उसका विस्थापन कितना हुआ, डी हुआ। अब देखिए एफ बल लगाया और डी विस्थापन हुआ तो कार्य तो हुआ ही हुआ, तो कार्य को आपने क्या मान लिया, डब्ल्यू मान लिया। लेकिन शुरू कहाँ से करेंगे हम, शक्ति से। शक्ति क्या होता है, कार्य करने की दर होती है, तो शक्ति बराबर हो गया कार्य बटे समय। अब आप कार्य की जगह क्या लिख देंगे, बल गुणा विस्थापन। तो आप देखिए कार्य तो अदिश राशि है, शक्ति भी अदिश है, लेकिन बल और विस्थापन कौन सी राशियां, सदिश है, इसलिए इनके ऊपर मैंने तीर का निशान लगाया हुआ है। तो W के प्लेस पर आप F डॉट डी कर दीजिए, ये हो गया, और अपान हो जाएगा आपका टी, तो ये आपकी शक्ति निकल जाएगी। मतलब जो W है वो F डॉट डी के बराबर है, कार्य बराबर बल गुणित विस्थापन, तो ये कार्य है, ये W का मान आप यहाँ रख दीजिए, ये हो गया F dot D upon T. अब आप ध्यान से देखिए तो यहाँ आप देखेंगे कि विस्थापन बटे समय है, और विस्थापन बटे समय सीधे सीधे क्या कहलाता है, वेग कहलाता है। तो वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय, तो इन दोनों की जगह आ जाएगा आपका वेग आ जाएगा। तो P बराबर हो जाएगा F डॉट वी, ये वेक्टर F डॉट वी हो गया। और अगर बल और विस्थापन की दिशाएं समान है तो आप यहाँ पर इसको सदिश हटाकर भी इस तरीके से लिख सकते हैं P is equal to F dot V। तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, मतलब इसमें आपको क्या है, एक डेढ़ नंबर तो ऊपर ही मिल जाएगा, इसकी परिभाषा ऐसा ही मात्रक विमित सूत्र लिखने का, और दो से ढाई नंबर आपको यहाँ प्राप्त हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, एक numericals है और इसको मैं बहुत सरल तरीके से आप लोगों को बताने वाला हूँ, ठीक है। जो अभी आपने एफ डॉट वी का क्वेश्चन किया बस उसी से P is equal to F dot V। देखिए वी दे रखा है पाँच मीटर प्रति सेकंड के वेग से एक बाइक गतिमान है, वी हो गया। यदि सड़क द्वारा टायर पर 300 न्यूटन का घर्षण बल आरोपित होता है तो यहाँ आपके लिए एफ का मान कितना बन जाएगा, 300 न्यूटन बन जाएगा। और बाइक के इंजन की शक्ति वाट और हार्स power में ज्ञात करो तो पी निकालना है, P is equal to F E हो जाएगा। वी आपका पाँच मीटर प्रति सेकंड है, एफ तीन सौ न्यूटन हो गया, पुट कर दीजिए P is equal to F E में, तो तीन सौ में पाँच का गुणा कर दीजिए, P is equal to F E, F के प्लेस पर तीन सौ और वी के प्लेस पर क्या लिखेंगे, पाँच लिखेंगे, तो ये हो गया तीन सौ गुणा पाँच, तो ये हो गया पंद्रह सौ, एक हज़ार पाँच सौ वाट हो गया। अब अगर इसी को आप हार्स power में निकालना चाहते हैं तो यहाँ एक इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव और देख लीजिए कि एक हार्स power या एक अश्वशक्ति में जो है सात सौ छियालीस वाट होते हैं, तो यहाँ पंद्रह सौ वाट लिखे हैं तो इसको हार्स power में बदलना है तो सात सौ छियालीस का क्या करेंगे, भाग लगा देंगे, तो सात सौ छियालीस का आप इसमें भाग लगा दीजिएगा, पंद्रह सौ में ही आ जाएगा दो दशमलव जीरो एक हार्स power. तो ये आप शक्ति वाट में भी निकाल पाएंगे, हार्स power में भी, ये भी चार नंबर में दिया हुआ है, तो बहुत सिंपल है, आपको दो नंबर यहाँ तक मिल जाएंगे और दो नंबर उसके बाद यहाँ तक मिल जाएंगे। तो उम्मीद है ये तो आप कर ही लेंगे। आगे बढ़ें, देखो, पानी की एक टंकी के लिए एक बहुत अच्छा प्रश्न है और इसको मैं बहुत सरल तरीके से आपको बताऊंगा। आपने इसको कहीं इस तरीके से नहीं देखा होगा कि पंप द्वारा व्यय शक्ति ज्ञात करो। एक्चुअली क्या होता है कि एक बिल्डिंग का जो भूतल है, मतलब कोई बिल्डिंग है उसकी जो ग्राउंड फ्लोर है उस पर एक पंप है, है ना, मोटर का जो पंप लगा है वो लगा है और वो 30 घन मीटर आयतन की पानी की टंकी को भरता है, है ना, कितने 40 मीटर ऊपर एक टंकी है उसको भरता है और 15 मिनट का टाइम लेता है, ठीक है। तो इसकी शक्ति पूछिए, ओके कोई बात नहीं, जो जो मान आपको दिया है वही लेकर हमें चलना है। तो हमें डायरेक्ट शक्ति का एक फार्मूला लेके चलना है। जी भी दे रखा है यहाँ पे, आप ध्यान दीजिए, टी दे रखा है, एच दे रखा है, ठीक है, और आयतन दिया हुआ है, ओके। तो अगर आप देखें तो आपके पास में एक शक्ति का सीधा सीधा फार्मूला बनता है, पंप द्वारा व्यय शक्ति, ये यहीं से लिख लीजिएगा, पंप द्वारा व्यय शक्ति, और is equal to M G H upon T लिख दीजिएगा। ये भी वही है, कार्य बटे समय ही है ये, है ना। तो कार्य ऊर्जा में कन्वर्ट हुआ तो ये ऊर्जा बटे समय हो गया, है ना, ये स्थितिज ऊर्जा का सूत्र है और ये समय है। तो अब एम की जगह आप क्या करेंगे कि द्रव्यमान लिखा है लेकिन द्रव्यमान तो दिया नहीं है, हाँ आयतन दिया है, तो फिर द्रव्यमान को आयतन गुणित घनत्व लिख दीजिए, और चूंकि पानी है तो घनत्व की जगह हम 1000 लिख देंगे, तो आपका जो है फार्मूला बन के आ जाएगा। ये हो गया देखो, द्रव्यमान की जगह आयतन गुणित घनत्व, तो V D G H upon T. आप चाहें तो डायरेक्ट ये वाला फार्मूला ले लीजिएगा, यहाँ से लिखेंगे थोड़ा बेटर रहेगा, ठीक है। अब V D G H upon T हो गया, अलग अलग मान आपके पास सारे रेडी है। आपके पास वी का मान कितना है, 30 घन मीटर, डी का मान कितना है, 1000 है, ठीक है, और आपका एच कितना है, 40 मीटर है, टाइम कितना है, 15 मिनट है। सारी वैल्यू को पुट कर दीजिए, तो 30 गुणा 1000 गुणा 10 गुणा 40 बटे 15 गुणा 60, तो ये आ जाएगा आपका 2 गुणित, देखिए 15 से 30 काटा दो बार, और 1000 गुणा 10 गुणा, ये देखिए यहाँ आपने क्या किया, 20 से काटा तो 20 दूनी 40 और 20 तिया 60 हो गया। अब ये चार बटे तीन हो जाएगा, दो में दो का गुणा चार हो जाएगा, चार बटे तीन हो जाएगा और 10 ये आपका 10,000 हो जाएगा। अब चार बटे तीन आपका निकल कर आएगा कितना, एक दशमलव तीन गुणा दस की घात चार वाट ये हो जाएगा। तो इस तरीके से बहुत सिंपल तरीके से आप इसको निकाल पाएंगे। आगे बढ़ते हैं, एक और प्रश्न उसमें दिया है कि ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या है और सिद्ध कीजिए कि स्वतंत्रतापूर्वक गिरते हुए पिंड की कुल ऊर्जा नियत रहती है। तो ऊर्जा संरक्षण का नियम हम आखिरी में लिख लेंगे। पहले हम देख लेते हैं कि कोई पिंड जो है स्वतंत्रतापूर्वक गिर रहा है, तो सपोज मान लीजिए पिंड यहाँ ए पर स्थिर अवस्था में है, मतलब यहाँ पर स्थित है वो, उसका द्रव्यमान एम है और पृथ्वी से उसकी ऊंचाई एच है। तो यहाँ आपको ये करना है कि यांत्रिक ऊर्जा नियत रहती है, प्रूव करना है। तो आपको क्या करना चाहिए, स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का योग निकालना चाहिए यहाँ पर। फिर एक आध बार एक आध पॉइंट यहाँ ले लेंगे, एक पॉइंट यहाँ ले लेंगे और स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का योग निकालेंगे। अगर एग्जाम में चार नंबर में आता है तो केवल दो बिंदुओं पर भी आप योग निकाल कर इसको बता पा सकते हैं।
तो चलिए एम द्रव्यमान का कोई पिंड पृथ्वी की सतह से एच ऊंचाई पर बिंदु ए पर है, तो ए पर वो एच ऊंचाई पर है, तो अब स्थितिज ऊर्जा यहाँ पर कितनी हो जाएगी? डेफिनेटली वो तो एम जी एच ही होगी, बिंदु ए पर तो एम जी एच हो जाएगी। ये स्थितिज ऊर्जा का फार्मूला भी है। और बिंदु ए पर गतिज ऊर्जा कितनी होगी? तो गतिज ऊर्जा का सूत्र वैसे तो हाफ एम वी स्क्वायर है, लेकिन यहाँ पर तो चूंकि वो आ, स्थित है, मतलब स्थिर है, तो वेग तो जीरो हो गया, तो जीरो का स्क्वायर होगा तो वो जीरो हो जाएगा। तो कुल मिलाकर स्थितिज ऊर्जा एम जी एच और गतिज ऊर्जा जीरो है, तो कुल यांत्रिक ऊर्जा हो गई एम जी एच। यही यांत्रिक ऊर्जा का उत्तर आपका अन्य जगह भी आना चाहिए। मतलब जैसे ये जो पॉइंट बी है, इस पॉइंट बी पर अगर वस्तु ए से बी पर आती है, तब यहाँ भी इस ये जो यांत्रिक ऊर्जा है वो बिंदु बी पर भी कितनी होना चाहिए, वो उसकी उसका जो मान है वो बिंदु बी पर भी हमारा एम जी एच ही होना चाहिए। तो चलिए उसको भी चेक कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ तो बहुत सरल हो गया कि स्थितिज ऊर्जा एम जी एच और गतिज ऊर्जा जीरो, क्योंकि वस्तु स्थिर है, तो यांत्रिक ऊर्जा हो गई एम जी एच धन जीरो एम जी एच। अब बी पर देखना है, तो बी पर सपोज थोड़ा सा आपको मानना पड़ेगा यहाँ कि जो बी है वो ए से बी की जो दूरी है, मतलब ए से बी पर जब वो गिरा तो एक्स दूरी तक वो गिरा है, मतलब एक्स ऊंचाई नीचे की तरफ गिरा, तो ये पूरी ऊंचाई चूंकि एच थी तो यहाँ से यहाँ तक कितनी ऊंचाई बचेगी, ये एच माइनस एक्स बचेगी, तो ये आपकी हो गई एच माइनस एक्स। अब आपको जब स्थितिज ऊर्जा निकालना होती किसी भी जगह, जैसे बी पर आपको स्थितिज ऊर्जा निकालना है, तो स्थितिज ऊर्जा एक्चुअली क्या होती है, एम जी, और देखिए यहाँ पर आपने एच लिखा था स्थितिज ऊर्जा के लिए, पृथ्वी से ऊंचाई नापते हैं, तो यहाँ एम जी के साथ में क्या लिखना पड़ेगा, एच माइनस एक्स, क्योंकि पृथ्वी तल से इसकी ऊंचाई कितनी है, एच माइनस एक्स है। तो यहाँ आपका स्थितिज ऊर्जा जो है बिंदु बी पर आपकी स्थितिज ऊर्जा बनकर आएगी, पिंड ए से बी बी पर आ रहा है तो स्थितिज ऊर्जा हो गई M G H minus X. देखिए एम जी तो है ही, एच भी है, स्थितिज ऊर्जा का सूत्र है एम जी एच, पर एच मतलब ऊंचाई, कहाँ से, पृथ्वी से, तो बी की जो पृथ्वी से ऊंचाई है वो एच माइनस एक्स है, तो स्थितिज ऊर्जा हो जाएगी M G H minus X. अब गतिज ऊर्जा निकालना है हाफ एम वी स्क्वायर, लेकिन वी स्क्वायर के तो कोई पता ही नहीं है, वेग का पता ही नहीं है, तो वेग का मान ज्ञात करने के लिए हमको गति के तीसरे समीकरण की मदद लेना चाहिए। V square is equal to U square plus two A S से आप वैल्यू पुट कर दीजिए, तो V square is equal to, ये यहाँ पर वेग मान लीजिए वी है, यू का स्क्वायर मतलब वो यहाँ से ए से बी पर आया है, तो ए पर उसका वेग है जीरो और बी पर उसका वेग है वी, तो ये यू की जगह जीरो और बी की, ये आपका जो बाद के वेग की जगह वी लिखेंगे, तो वी स्क्वायर की जगह तो वी स्क्वायर ही रहा, लेकिन यू स्क्वायर की जगह हो गया जीरो का स्क्वायर प्लस टू ए, ऊपर से नीचे आ रहा है तो जी लिखेंगे गुरुत्वीय त्वरण ए की जगह, और प्लस का जी लिखेंगे क्योंकि ऊपर से नीचे आ रहा है। एस जो दूरी है ए से बी तक की वो एक्स है, तो यहाँ एक्स लिखेंगे, तो वी स्क्वायर का मान हो जाएगा टू जी एक्स। अब आप गतिज ऊर्जा निकाल लीजिए हाफ एम वी स्क्वायर से, तो हाफ एम वी स्क्वायर से गतिज ऊर्जा निकालेंगे तो क्या होगा, हाफ एम वी स्क्वायर, तो हाफ एम और वी स्क्वायर की जगह लिख देंगे आप टू जी एक्स, तो ये देखिए हाफ एम और वी स्क्वायर की जगह टू जी एक्स, दो से दो कट गया, ये बच जाएगा एम जी एक्स। ये गतिज ऊर्जा और ये स्थितिज ऊर्जा। अब फिर से इन दोनों को जोड़िए तो आपका उत्तर यही आना चाहिए एम जी एच। देखिए आप इसको और इसको जोड़िए, स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा को, तो कुल यांत्रिक ऊर्जा आपकी हो जाएगी ये देखिए M G H minus X में एम जी एक्स को जोड़िए और इसका अंदर गुणा कर दीजिए तो ये हो जाएगा M G H minus M G X और ये है प्लस का एम जी एक्स। माइनस के एम जी एक्स से प्लस का एम जी एक्स कट जाएगा और आपका उत्तर बनकर आएगा एम जी एच। तो यहाँ पर भी यांत्रिक ऊर्जा एम जी एच, यहाँ पर भी यांत्रिक ऊर्जा एम जी एच। तो आप दो बिंदुओं पर भी बता सकते हैं, आप तीन बिंदुओं पर भी बता सकते हैं। तो चलिए तीसरे बिंदु पर आते हैं। तीसरे बिंदु, तीसरा बिंदु आपने यहाँ सिलेक्ट कर लिया, सपोज वो पृथ्वी पर है, मतलब यहाँ है, इस जगह है, बिल्कुल नीचे की तरफ। तो यहाँ स्थितिज ऊर्जा क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। अब गतिज ऊर्जा अगर एम जी एच आ गई तो आपका काम हो जाएगा, और इसी टेक्निक से उसको सॉल्व करना है। चलिए देखते हैं। देखिए अब आप ए से सी पर आ रहे हैं, ठीक है, कहाँ से कहाँ आ रहे हैं, ए से कहाँ आ रहे हैं, सी पर। तो जो हाइट है वो कितनी है, एच है, और ये यहाँ है। अब यहाँ पर अगर आप स्थितिज ऊर्जा की बात करेंगे तो स्थितिज ऊर्जा तो कितनी है, ए से गिर के सी पे आया, अब सी तो पृथ्वी पर ही है, तो स्थितिज ऊर्जा हो गई एम जी एच, ऊंचाई तो है ही नहीं इस, इस पॉइंट पर तो कोई ऊंचाई है ही नहीं, तो ये हो गया M G into zero equal to zero हो गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब गति का वही तीसरा समीकरण V square is equal to U square plus two A S, वही वैल्यू पुट करना है। V square is equal to, देखिए ए से चला सी पे, तो ए पे वेग कितना है, जीरो है, तो ये जीरो का स्क्वायर, यहाँ वेग को वी मान लीजिए, तो V square is equal to zero का square plus two G H, ये देखिए एच, दूरी एच है और ये त्वरण की जगह ये गुरुत्वीय त्वरण जी। अब वी स्क्वायर का मान आया टू जी एच, ठीक है, और गतिज ऊर्जा का सूत्र क्या होता है, उसी टेक्निक से हाफ एम वी स्क्वायर, तो हाफ एम और वी स्क्वायर की जगह टू जी एच लिख दिया, दो से दो कट गया है, बच गया एम जी एच। अब देखिए स्थितिज ऊर्जा जीरो और गतिज ऊर्जा एम जी एच, तो स्थितिज धन गतिज कितना हो गया, ये हो गया आपका जीरो धन एम जी एच, तो ये हो जाएगा एम जी एच। तो यहाँ भी यांत्रिक ऊर्जा क्या हो गई, एम जी एच। तो ए बी सी सभी बिंदुओं पर यांत्रिक ऊर्जा एम जी एच है, और ये आप बता देंगे कि ये ऊर्जा संरक्षण के नियम के क्या है, अनुकूल है। तो ऊर्जा संरक्षण का जो हमारा नियम है वो ये है कि ऊर्जा को न तो नष्ट किया जा सकता है और न ही उत्पन्न किया जा सकता है, उसे केवल एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है। धन्यवाद।